हेलो दोस्तों, Matel Mechanical यूट्यूब में आपका स्वागत है। तो गाइस हमारे चैनल पे आप जो नए तो हमारे चैनल सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को टच करना, क्योंकि आने वाला वीडियो को आपको नोटिफिकेशन मिले। तो गाइस देखिए, फिर से हम आज इस वीडियो में मैं ये बात करने वाले हैं। तो मैंने सीडी ड्रीम 110 का इंजन ओपन किया है। तो गाइस देखिए, आज का इस वीडियो में मैं उसका जो Push rod के बारे में जानकारी देने वाला हूँ। तो देखिए, यहाँ Push rod फिटिंग होता है और Push rod का काम यही है, उसकी टाइमिंग चेन को टेंशन में रखना। तो देखिए गाइस, ये है उसका Push rod और ये Push rod में चेंज करने वाला हूँ, क्योंकि ये Push rod है वो लीकेज है। तो गाइस देखिए, Push rod लीकेज को कैसे पता करें, इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो एंड तक देखना, स्किप मत करना। तो देखिए, ये उसका Push rod है और गाइस Push rod का काम यही होता है, उसकी जो टाइमिंग चेन को टेंशन में रखना, यहाँ अटैच करके उसकी टाइमिंग चेन को टाइट रखता है। तो गाइस देखिए, Push rod लीकेज होने के जाने के बाद उसका टेंशन कम हो जाता है और Push rod काम नहीं करता। तो देखिए, ये दोनों Push rod है, ये एक न्यू है और ये एक ओल्ड है। तो देखिए, ये ओल्ड Push rod है और ये लीकेज हो गया है और लीकेज को कैसे पता करें, इस वीडियो में मैं आपको लाइव दिखा देता हूँ। तो गाइस देखिए, ये उसका न्यू Push rod है और देखिए न्यू Push rod में कितना डिफरेंट है और ओल्ड Push rod में। तो आपके सामने मैं दिखा देता हूँ। तो गाइस देखिए, आपको पेट्रोल लेना है और पेट्रोल को देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पेट्रोल को देखिए इस तरह छोड़ना है, उसकी Push rod के फ्रंट वाला, देखिए फ्रंट वाला भाग में Push rod सही है, लीकेज नहीं है, तो पेट्रोल उसमें पूरा पेट्रोल नीचे की तरह नहीं गिरेगा और पूरा पेट्रोल भरा रहेगा। तो देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, तो जब इस तरह आप उसको नीचे पटकोगे तो उसका जो पेट्रोल है वो लीकेज हो जाएगा। तो देखिए इस तरह आपको नीचे पटकना है, अगर सही है ख़राब, देखिए पेट्रोल नीचे की तरह गिर जाता है। तो देखिए इस तरह पेट्रोल लीकेज हो जाए तो आपको मान लेना चाहिए कि उसकी जो Push rod है वो लीकेज है। तो फिर से एक बार आपको पेट्रोल भरना है। देखिए इस तरह पेट्रोल भर के फिर से आप भी आपके सामने मैं लाइव चेक कर देता हूँ। तो देखिए इस तरह वो पेट्रोल लीकेज हो जाता है। और न्यू वाला है Push rod, देखिए आपके सामने पेट्रोल भर के पूरी तरह आपको नीचे रखना है और इसमें पेट्रोल लीकेज नहीं होगा। तो आपको समझ लेना चाहिए कि वो जो Push rod है वो लीकेज है, वो आपको चेंज कर लेना चाहिए, क्योंकि अगर आपने चेंज नहीं किया तो टाइमिंग चेन में साउंड आएगा और उसका टेंशन जो टाइमिंग चेन को टाइट रखता है वो टाइट नहीं रखेगा। तो देखिए दोनों Push rod में आपको दिखा देता हूँ। जो पहला वाला Push rod में मैंने पेट्रोल भरा था वो लीकेज हो गया है और ये न्यू वाला Push rod है। देखिए तो इसमें पूरी तरह पेट्रोल भरा हुआ है और वो नीचे की तरह गिरता नहीं है। तो आपके सामने मैंने जो लाइव दिखा दिया तो ये Push rod लीकेज है और इस तरह लीकेज आप चेक करते हो कई मैकेनिक भाई इसमें एयर लगा के भी चेक कर सकते हैं और एयर मारने के बाद भी आप जो एयर चली जाए तो समझ लेना चाहिए कि वो लीकेज है। तो देखिए इस तरह आप चेक कर सकते हैं। अगर Push rod सही है तो देखिए इस तरह वर्क करता है। मैं आपके सामने दिखा देता हूँ उसका जो टेंशन है उसका कंप्रेसर कैसे बढ़ता है। देखिए इस वीडियो में मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए मैंने ये Push rod न्यू फिटिंग किया है और देखिए इस तरह पूरी तरह उसमें कंप्रेसर बढ़ता है। देखिए इस तरह वो वर्क करता है। तो गाइस अगर लीकेज होगा Push rod तो इस तरह वर्क नहीं करेगा, वो आपको समझ लेना चाहिए। तो अगर गाइस इस तरह दिक्कत आए, अगर आपने पूरा जो उसकी टाइमिंग चेंज चेंज करने के लिए ओपन किया है तो वो उसका जो Push rod है वो आपको चेक कर लेना चाहिए और इस तरीके से आप Push rod चेक कर सकते हैं। तो हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, शेयर कर देना। ऐसे सारे टू व्हीलर के।